आज हम इस वीडियो में 70 लीटर वेंडिंग लिड आयस बॉक्स के बारे में बात करेंगे यानि की 70 लीटर का डबल धककन आयस बॉक्स डबल धकन इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें एक बड़ा धकन है और एक इसमें टॉप में ँदाइं ऑक शोटा धकन होता है जिसमें से आप आईस किर्म कुलफ्य कुछ भी समान बाहर निकाल सकते हैं सत्तर लीटर का आइस बॉक्स में करीब 50 किलो का समान आ जाता है 50 किलो का मतलब है 50 किलो पनीर आ जायेगा 50 किलो मक्खन आ सकता है कुछ ऐसा चीज जो इसमें डालना चाहें तो वो approximately 50 kg के आसपास आ सकता है फिर वो देखना पड़ेगा कि इसमें कितना इस्पेस आपका बाकी रह रहे हैं अब यह 70 लीटर का जो आइस बॉक्स हम लोग दिखा रहे हैं इसमें उपर टॉप में एक लिड है जिसमें आप देखनें तो यहां पर यह हमने कपजा नहीं द को यूज कर सकते हैं जैसे ही हम खोलते हैं तो यह कुछ इस तरह से रुक जाएगा और आप अभी अंदर देख रहे हैं कि हमने यह चल पैड्म लगा रखें चल पैड़ों का काम यह होता है कि अंदर क्यश्य को समान होता उनको ठंडक देना इन चल पैड़ों को आपको पह कवरेज दे देते हैं कोई समान ऐसा हो कुल्फी आइस्क्रीम तो वह कम पिग लेगी आपकी कि यह सत्तर लीटर का है यह इसका जो डाइमेंशन है वह अभी हम आपको बता रहे हैं डाइमेंशन इसका करीब जो लंबा ही है वह करीब 20 इंच की है कि यह देखिए यह अंदर से अंदर आप देखेंगे तो यह 20 इंच की है चोड़ाई जो आ रही है इसकी यह करीब करीब आप देखेंगे तो यह देख रहे हैं कि अपन चोड़ा इंच की चोड़ाई है और उंचा ही जो है वो उंचा ही करीब इसकी चौड़ा इंच की पर आप यह मान के चलिए कि 14 करीब 14 इंच की are और अपने इसाब से इसको पर बाइक Prp बांध सकते हैं, सामान को इदर और ले जाने के लिए काफी अच्छा है, इसमें आप बलीड में देखेंगे तो हमने इसमें चिटकनी दी है, आप इसको बंद भी कर सकते हैं, ताला लगा सकते हैं, इसमें आगे ताला लगा दीजिए, वह कोई खुलेगा नहीं ये वाला, इ काफी मजबूत है इसकी आप चौड़ाई भी देखेंगे यहां पर चौड़ाई देख रहे हैं तो यह करीब करीब आपको यह एक इंच से उपर ही मिल रही है चौड़ाई तो थंड़क भी बराबर रहती है इसमें सत्तम नीटर का मेंडिंग लिड आइस बॉक्स ग्लोबल स्कार से के द्वारा एगे